और चले बढ़ते आगे यूपी के हम बेटकर नगर में जम कर हंगामा हुआ है हम बेटकर पार की 25 को लेकर विवाद हुआ है और इसके बाग देखते ही देखते प्रदेशन कारी पुलिस से बिढ़ गए पुलिस और प्रदेशन कारियों के बीच जड़प हुई है महलाओ को दोड़ा दोड़ा कर पीटा जा रहा है और ये काम का दहा है पुलिस जिस पर महलाओं की सुरक्षा की जिम्मधारी है पुरुष पुलिस कर्मी दंडे वर सा रहे हैं ये देखे एक महला तो जमीन पर ही गिर गई लेकिन फिर भी महिलाएं पोलिस के डर से मैदान नहीं छोड़ रही मारपीट की ये तस्वीरें यूपी के अमबेट का नगर की है जहां जम कर हंगामा हुआ पोलिस और प्रदर्शन कारियों के बीच जड़प हुई विरोथ प्रदर्शन के दौरान जब तक किसी को कुछ समझ में आता महिलाओं और पुलिस कर्मियों के बीच मारपीट शुरू हो गए भारी हंगामा देख पुलिस टीम में प्रदर्शन कारियों को दौड़ा कर पीटा इस दौरान प्रदर्शन कारियों पर पुलिस ने जब कर बल प्रयोग किया पुरुष पुलिस कर्मियों ने महिला प्रदर्शन कारियों को भी नहीं बख्शा और उने लाठी और डंडों से बीटा बताय जा रहा है कि वाज़ितप्रो इलाके में कुछ लोगों ने बाबा सहाब अंबेटकर की प्रतिमा पर कालिक बोड़ दी जिसके बाद यहां हंगामा बढ़ गया इस्थानी प्रशासन इमामदे को सोजाने के लिए अंबेटकर पार्क में चार दिवारी बनाने का निर्णे लिया चार दिवारी का काम शुरू होते ही कुछ महिलाओं ने वहां हंगामा शुरू कर दिया प्रदर्शन कारियों का आरोब था कि अम्बेटकर पार के लिए इस्थानी प्रशासन कम जमीन दे रहा है इसी वासे नालाग दोगों ने पुलिस प्रशासन के खिलाब नारेवादी शुरू कर दी लेकिन इसी भी वाहां अंगामा पड़ गया और प्रदर्शन कारियों ने पत्राव शुरू कर दिया इसके बाद पुलिस टीम ने भी उपद्रियों पर जबावी कारवाई शुरू कर दी पुलिस के मताबिक परदर्शनकारियों ने नाइप तहसिलदार की गाड़ी में तोड़ पुर की और पुलिस पर पत्थराव किया जिसके बाद पुलिस ने हलका बल प्रयोग किया हंगामे और तनाव को देखते हुए मौके पर भारी संख्या में पुलिस पर पुलिस पर की तनाती की गई है उपद्रों को अनने वालों के खिलाब पुलिस ने मामला दर्ज किया है इन्हें देखिये घर से ही सोप मैनुफेक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाग कमाती है आप भी सोप मैनुफेक्चरिंग करना चाहते हो इनसे सीखना है तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड कीजिए